हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of wands and the joyous. और देखिए दोनों ही कार्ड्स बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज़ की बात करते हैं। एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं स्पीड की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है। और जॉयस का कार्ड कहता है कि इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय मन ही मन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे पीछे अगर चीज़ें रुकी हुई थी, अटकी हुई थी और बहुत स्टक आप महसूस कर रहे थे, तो उन्हीं एनर्जीज़ में से सडनली आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि एक स्पीड, एक तेज़ी आ रही है। और देखिए इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत जल्दी बहुत कुछ अचीव करना चाह रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई काम आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं, डेडलाइन पास आ रही है और आप you know कहीं बहुत तेज़ी से अपना काम कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप इस वीक ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं। और फिर से देखिए नीचे जॉयस का कार्ड कहता है कि एक बहुत ही फ्रेंडलीनेस वाला एटमॉस्फेयर आपके वर्क फ्रंट में रह रहा है, जहाँ पे अगर आपके को वर्कर्स को आपकी हेल्प या फिर सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप देते हुए दिख रहे हैं, और अगर आपको किसी हेल्प, किसी सपोर्ट की ज़रूरत है तो आपको भी मिलता हुआ दिख रहा है। ज़्यादा आपके इंटरेक्शंस जो भी आपके वर्क फ्रंट में लोग हैं उनके साथ रह रहा है, ज़्यादा कम्युनिकेशन उनके साथ रह रहा है। तो देखिए ओवरऑल अगेन बहुत अच्छी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं।
एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन आपको मिलता हुआ दिख रहा है। आपकी गुडविल भी बहुत अच्छी बनती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए four of swords and the attraction of opposites के कार्ड्स हैं। तो देखिए अट्रैक्शन ऑफ ऑपोजिट का कार्ड किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा चाहने की या फिर किसी चीज़ के लिए बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन, एक टेम्पटेशन मन ही मन महसूस करने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे देखिए सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। कुछ लोगों के लिए कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ हो सकती है जिसको आप पाना चाह रहे हैं, जैसे कि you know गाड़ी हो सकती है अगेन कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए कोई ज्वेलरी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए घर हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई ड्रेस हो सकती है, कुछ लोगों के लिए लव रिलेशनशिप में कोई इंसान हो सकता है। अगेन देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप पाना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड बहुत एक ऑब्सेसिव सी, बहुत एक पॉजिटिव सी एनर्जीज़ हैं। और कहीं सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि या तो आप इस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं या फिर आपके सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, आप इसी सिचुएशन में हैं जहाँ पे आप ज़्यादा एक्शन या फिर बिल्कुल भी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं और शायद इसीलिए देखिए आप काफ़ी परेशान भी होते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Taurus कि देखिए अगर सर्कमस्टांसेस या सिचुएशन की वजह से आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं तो कैसे इन्हीं एनर्जीज़ में से आप अपने आप को बाहर निकालें, कैसे एक अट्रैक्शन आप अपनी कम करें, उस पर आप फोकस करें और कैसे एक you know सुकून आप अपने मन में ला सकते हैं उस पर फोकस करें। लेकिन अगर आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले सकते हैं और नहीं ले पा रहे हैं तो देखिए बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो भी आप पाना चाहते हैं उसी डायरेक्शन में अगेन आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें, आप अपना बेस्ट दें, लेकिन साथ ही साथ आप आउटकम से ज़्यादा अटैच ना हो, आप रिज़ल्ट से ज़्यादा अटैच ना हो। क्योंकि देखिए जब भी भी हम आउटकम और रिज़ल्ट से अटैच होते हैं तब हम हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते हैं और फिर देखिए हम अपने गोल, अपने मकसद से भी और दूर जाते हैं। तो देखिए अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर अपने आप को चेक करके करेक्ट करें। और देखिए जो लोग लव रिलेशनशिप से रिलेटेड देख रहे हैं उनके लिए इस वीक पार्टनर को लेके बहुत ज़बरदस्त अगेन अट्रैक्शन रहती हुई दिख रही है, जहाँ पे एक physical connect, physical union, physical intimacy भी आप चाहते हुए दिख रहे हैं। और अगेन देखिए सरफेस लेवल पे कुछ नहीं हो रहा है।
तो देखिए, जो भी चीज़ें एक्सटर्नली हमारी लाइफ में हो रही हैं उनको लेकर इंटरनली हम खुद को क्या कहते हैं वही डिटरमिन करता है कि हम परेशान होंगे या खुश होंगे। तो देखिए, फिर से मैं कहूँगी कि अगर आप पा सकते हैं तो एफर्ट करें, और अगर आपको लगता है कि भाई आप उस चीज़ को नहीं पा सकते हैं तो उसके साथ एक you know समझौता कर लें, उसी एनर्जी के साथ एक पीस आप मेंटेन कर लें और इन्हीं एनर्जी से अपने आप को ज़रूर बाहर निकालें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन लियो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है confidence is your key to success. तो जो भी इस वीक आप कर रहे हैं प्रोफेशनल फ्रंट में या पर्सनल फ्रंट में, आप कितना कॉन्फिडेंटली उस चीज़ को करते हैं या फिर उसी चीज़ को लेकर कितने आप कॉन्फिडेंट हैं, वही you know आपको सक्सेस भी दिलवाएगा। तो नटशेल में देखिए, अगर आप सक्सेस चाहते हैं तो बहुत ही कॉन्फिडेंटली अपने गोल, अपने मकसद को परस्यू करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट या फिर टर्कोइज कलर आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।